दोस्तों, अफ़गानिस्तान को तीसरा t20 मुकाबला जीतने के लिए चाहिए थे 213 रन, फिर हो गया बड़ा चमत्कार। जय दोस्तों, भारत और अफ़गानिस्तान के बीच तीसरा t20 मुकाबला बेहद थ्रिलर, हाई वोल्टेज और काफ़ी हाई स्कोरिंग रहा। तो बताएँगे आपको इस बड़े मुकाबले का पूरा हाईलाइट वीडियो और आखिरी ओवर तक कौन सी टीम ने इस बड़े मुकाबले को जीतकर एक विश्व रिकॉर्ड बना दिया, कैसे रिंकू सिंह और कप्तान रोहित शर्मा की ताबड़तोड़ पारी के आगे अफ़गानिस्तान पूरी तरह से नतमस्तक नज़र आई और बाद में कैसे मोहम्मद नबी ने पूरा खेल बिगाड़ दिया। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर दबा लीजिए। दोस्तों, तीसरे t20 मुकाबले में टीम इंडिया ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया, लेकिन टीम इंडिया की शुरुआत बेहद खराब रही। यशस्वी जायसवाल चार रन, तो वहीं विराट कोहली बिना खाता खोले पौने लौट गए, तो वहीं शिवम दुबे एक रन और संजू सैमसन भी बिना खाता खोले पौने लौट गए। टीम इंडिया को बाईस के स्कोर पर चार झटके लग चुके थे। बीच मैदान कप्तान रोहित शर्मा और उनका साथ देने रिंकू सिंह की वापसी हो चुकी थी। इन दोनों ने टीम इंडिया की पारी को धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ाया और टीम इंडिया का स्कोर 50 के पार पहुँचा दिया। उसके बाद में रिंकू सिंह का अग्रेसिव देखने को मिला और रिंकू सिंह ने 30 गेंदों पर अपने सैंतीस रन बना लिए थे, जब रिंकू सिंह दो काफी शानदार छक्के लगा दिए थे। उसके बाद में कप्तान रोहित शर्मा भी काफी अग्रेसिव अंदाज में आया, जहां कप्तान रोहित शर्मा ने भी एक स्विच हिट के तौर पर अपना काफी शानदार छक्का लगाया। उसके बाद में एक ही ओवर में तीन चौके लगाए और एक छक्के की बदौलत रोहित शर्मा ने अड़तीस गेंदों पर अपना अर्धशतक पूरा कर लिया। उसके बाद में टीम इंडिया का स्कोर सौ के पार पहुँच चुका था, तो वही रिंकू सिंह भी काफी अग्रेसिव अंदाज में आ चुके थे और रोहित शर्मा के साथ मिलकर इनकी पार्टनरशिप सौ के पार हो चुकी थी। टीम इंडिया का स्कोर भी डेढ़ सौ के लगभग पहुँच चुका था। उसके बाद में कप्तान रोहित शर्मा ने अपनी पारी को और भी तेज के अंदाज में खेलना शुरुआत कर दिया, तो वही रिंकू सिंह ने भी एक ही ओवर में लगातार दो शानदार छक्के लगा दिया। तो वही कप्तान रोहित शर्मा की ताबड़तोड़ पारी रही और कप्तान रोहित शर्मा ने अपना शतक पूरा कर लिया और टीम इंडिया ने आखिरी ओवर में काफी शानदार पिटाई की। जब रिंकू सिंह ने आखिरी ओवर में लगातार तीन शानदार छक्के लगाए, तो वहीं कप्तान रोहित शर्मा ने भी आखिरी ओवर में दो छक्के लगाए, जिसकी बदौलत टीम इंडिया का स्कोर तेज गति से 200 के पार पहुँच गया और टीम इंडिया ने निर्धारित 50 ओवर में 212 रन जड़ दिए। जब रिंकू सिंह ने उनहत्तर रन की पारी खेली, इन्होंने अपनी पारी में दो चौके और छह शानदार छक्के लगाए, तो वही कप्तान रोहित शर्मा ने भी उनहत्तर गेंदों पर 121 रन की पारी खेली, जहां इन्होंने 11 चौके और 8 शानदार छक्के लगाए और अफगानिस्तान को 213 का टारगेट दिया। जवाब में अफगानिस्तान की शुरुआत भी काफी शानदार रही। रहमानुल्लाह गुरबाज और इब्राहिम जादरान के बीच काफी शानदार पार्टनरशिप देखी गई। इन दोनों ने मिलकर अफगानिस्तान की पारी को तेज गति से आगे की ओर बढ़ाया और इन दोनों ने अपना काफी शानदार अर्धशतक पूरा किया। टीम इंडिया को पहली सफलता कुलदीप यादव ने दिलाई, जहां रहमानुल्लाह गुरबाज को 50 के स्कोर पर पौने पहुंचाया। उसके बाद में इब्राहिम जादरान और गुलबदीन नैब की काफी शानदार पार्टनरशिप देखी गई, तो वहीं वाशिंगटन सुंदर ने बैक टू बैक एक के बाद एक सफलता दिलाकर टीम इंडिया की वापसी करा दी।
लेकिन उसके बाद में मोहम्मद नबी का तूफान देखने को मिला और मुकाबला काफ़ी रोमांचक हो गया।
आ।
आखिरी तीन ओवर में अफगानिस्तान को जीतने के लिए छियालीस रन की जरूरत थी। काफ़ी शानदार बल्लेबाजी करे मोहम्मद नबी को वाशिंगटन सुंदर ने पवेलियन पहुंचा दिया और टीम इंडिया की वापसी एक बार फिर से करा दी। उसके बाद में करान जनात भी रनआउट हो गए और टीम इंडिया पूरी तरह से इस मैच में हावी हो चुकी थी। उसके बाद में निचले क्रम के बल्लेबाजों ने कुछ रन बनाए, लेकिन यह मुकाबला काफ़ी रोमांचक मोड़ पर खत्म हुआ और आखिरकार टीम इंडिया ने इस बड़े मुकाबले को जीतकर सीरीज को तीन जीरो से अपने नाम कर ली। टीम इंडिया की जीत की हीरो कप्तान रोहित शर्मा रहे, जहां इन्होंने काफ़ी शानदार 121 रन की पारी के लिए तो वे रिंकू सिंह का भी तूफान देखने को मिला। कप्तान रोहित शर्मा इस बड़े मुकाबले में मैन ऑफ the match रहे। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि ऐसी अपडेट आप लोगों को हमेशा मिलती रहे।